सर्दियों का मोसम और खाने में गाजर कालवा मिल जाये तो मोसम और स्वाथ दोनों का मज़ा दोगुना हो जाता है नमस्कार मैं हूपुनम और मेरे चैनल On My Dish पर आपका स्वागत है गाजर कालवा बारतियों के पसंदेदा डिश मानी जाती है बारत में कई घरों में इसे एक मिठाई के रूप में भी खाया जाता है पर आज मैं आपके सामने हलवे में थोड़ा ट्विस लेकर आई हूँ नॉर्मल से गाजर हलवे को मैंने थोड़ा ट्विस देकर एक अलग अंदाज में सर्फ किया है गरम गरम हलवे के उपर थंड़ी थंड़ी रबड़ी डाल कर मैंने सर्फ किया है खाने में तो स्वारिष्ट है ये अडिश पर मेमानों के सामने परोसने के लिए भी लाजबाब है बेशक आपकी वाहवाही होगी तो शुरू करते हैं रबड़ी गाजर हलवा बनाने की विधी को सबसे पहले रबड़ी तयार कर लेते हैं रबड़ी बनाने के लिए चोड़े ही पैन या फी बतन का इस्तमाल करें इससे रबड़ी जल्दी तयार हो जाती है पैन में 2-3 चमच पानी डाल देते हैं यहाँ पर मैंने 10 लिटर फुल फैट मिल्क लिया है वो मैं पैन में आड़ कर देती हूँ अब जो पसन करते हैं वो आप दूद ले सकते हैं दूद को उबालाने देते हैं दूद उबलने लगा है अब मैं आज को धीमी कर देती हूँ और 3-4 मिनिट के लिए उबलने के लिए एक रख देती हूँ पाच चोटे चमच चीनी डाल देते हैं तो यहाँ हाफ टेबल स्पून मिल्क पाउडर यार कर देंगे लगाता चलाते रहे ताके मिल्क पाउडर के लम्स ना हो अगर मिल्क पाउडर में लम्स आये है तो आप चमच से दबाते हुए दूद में मिक्स कर ले अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो या फिर आप मिल्क पाउडर पसंद नहीं करते हैं तब आप दूद को आदा होने तक उबाल लीजिएगा. एक कप केसर मिल्क डाल देते हैं. एक कप वाम मिल्क में मैंने 10-12 केसर के स्ट्राइंज डाले हैं और 2 मिनित के लिए साइड में रख दिया था. बस इसे त्यार हो गया हमारा केसर मिल्क. केसर मिल्क को अच्छे से मिक्स कर देते हैं. थुड़ी देर उबाल लेते हैं. एक चोथाई चमच दरदरी कुटी हुई, इलाइची मिला लेंगे. देर चमच मिल्क मसाला. पाच मिनिटर कुबान लेते हैं, ताकि एलाइची और मसाले का फ्लेवर दुद में अच्छे से मिक्स हो जाएं. बादाम के फ्लेक्स और पिस्ता के फ्लेक्स अड़ कर देंगे. दुद्धी को गया है, अब इस स्टेज पर मैं आज को बन कर दूँगी, यूकि थंड़ा होने पर रबड़ी और भी ज़्यादा थीक हो जाती है. तो जब तक रबड़ी थंड़ी हो रही है, तब तक हलवा बना लेते हैं. हलवा बनाने के लिए एक बारी तल्ले वाली कड़ाई या फिर पैन का इस्तमाल करें. आज मैंने मीडियम रखी है, एक बड़ा चमच घी डाल देंगे. जैसे गी गरम हो जाता है, मैं कद्दुकस के हुआ गाजर आड़ कर दूँगी. आदा किलो गाजर को मैंने दोकर छिल लिया है और कद्दुकस कर लिया है. तिन से चार मिनिट के लिए लगाता चलाते वे भुन लेंगे. अब मैं आधे लिटर गरम दूद को गाजर में मिक्स कर देती हूँ. डखकर पाँच मिनिट के लिए कुप कर लेते हैं. डखकर नटा कर एक बास्तर कर लेंगे. दो बड़े चमच मिल्क पौडर डाल देते हैं और पावडर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे. अगर आपके पास पावडर नहीं है या फिर आप पावडर नहीं पसंद करते हैं और मावा डालना पसंद करते हैं तो आप इस टेज पर मावा डालिएगा. 10-12 मिनिट के लिए कुप कर लेंगे या फिर सारा दूद सुख जाए तब तक पका लेंगी. बिच-बिच में चम्मा से चलाते रहे ताकि गाजर तल्ले को चिपके नहीं. हलवा थोड़ा गाड़ा होने लगा है अब इस टेज पर में किश्मीज दो बड़े चमज. काजू तुकडो में कट क्रिया वह तीन बड़े चमज. बादाम के फ्लेक्स दो बड़े चमज. और तिस्ता दो बड़े चमज मिला लुती हूँ. अगर आपको ड्राफ रूट्स प्रंची पसंद है तो आप घी में थुड़ा फ्राइ करें और फिर हलवे में मिक्स कर सकते हैं. फिर से डखकर पास मिनिट के लिए कुक कर लेंगे जोट पूरा सुख गया है. अब मैं 140 गाम चिनी को मिला लेती हूँ. आज को मैंने तेज किया है. एक चोताई चमच ददरी कुटी हूई इलाइची मिला लेते हैं. लगाता चलाती रहेंगे. हमें हलवे को तब तक पकाना है जब तक कि चीनी का पाने सूख जाए. हलवे को मुलाइम बनाने के लिए चीनी को अंत में ही डाले. अगर आप दूद के साथ चीनी डालेंगे तो हलवा मुलाइम नहीं बनेगा या फिर ज़्यादा टाइम लगेगा आपको मुलाइम बनाने के लिए. क्योंकि मैं हलवे को रबडी के साथ सर्फ करने वाली हूँ, इसलिए मैंने हलवे को ज़्यादा सुखा और नरम होने तक पकाया है. मुझे लगबग हलवा बनाने के लिए 30-35 मिनित लगे हैं. हलवा रेडी है सर्फ करने के लिए. आईए प्लेटिंग कर लेते हैं. यहाँ पर मैंने आइस्क्रीम के बोल्स लिए हैं. बोल्स में गर्मा गरम गाजर का हलवा डाल देंगे. उपर थंडी-थंडी रबडी डाल देते हैं. अल्मण और पिस्ता के कत्रनों से गारनिश कर देंगे. है न एकदम टेम्टिंग और यकिन मानिये जवाद में उतना ही टेस्टी भी हैं. अगर आप ऐसे में एमानों कर सर्फ करेंगे तो आप वावा ही पाएंगे उनसे. आप भी घर पर बनाएं और मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं आपका एक्स्प्रियंस. अगर आपको आज के विंटर स्पेशल रब्री घाजर हल्वा की रेसिपी का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अनमैडिश को सब्स्राइब करना ना भूले. मिलते हैं इसे एक टेस्ट योर्यमी रेसिपी के साथ तब तक स्टे हैपी स्टे हल्दी बाई बाई